वादा तेरा वादा, जी हां, राजस्थान के रण में वादों का पिटारा खुल गया है। किसके वादे में कितना दम है और जनता किसके साथ है, ये तो 3 तारीख को पता चलेगा, लेकिन फिलहाल वादा तेरा वादा। नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का सवाल और मैं हूं आपके साथ राकेश टंडन। राजस्थान का घमासान आखिरी पड़ाव पर है। बीजेपी और कांग्रेस के तमाम दिग्गज मैदान में उतर गए हैं। कांग्रेस ने जहां ashok gehlot और सचिन पायलट का चेहरा आगे किया है, तो बीजेपी कई राज्यों की तरह राजस्थान में भी मोदी मैजिक के सहारे। कुछ दिन पहले बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र जारी किया था, तो कांग्रेस ने गारंटी देने की बात कही। आज घोषणा पत्र जारी करके लोगों को लुभाने की कोशिश की है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में 10 लाख रोजगार, 4 लाख सरकारी नौकरियों का वादा भी किया है, तो चिरंजीवी हेल्थ इंश्योरेंस की राशि 25 से बढ़ाकर 50 लाख रुपए कर दी गई है। अब इस ऐलान का असर कितना होगा ये तो कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा। अब सवाल ये है, वादे पर वादा तो हर कोई कर रहा है, लेकिन किसके वादे पर जनता का इरादा है, ये देखना दिलचस्प होगा। इन्हीं सब तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे, लेकिन पहले राजस्थान के रण से कुछ राजनीतिक बयान सुनिए।
बीजेपी के लोग भी टीका किए, आर्थिक दृष्टि से जो एक्सपर्ट थे वो भी टीका किए, ये कहां से लाएंगे, कहां देंगे, ये नहीं होने वाली बात है। ये सब आप सुने होंगे, देखे होंगे। लेकिन श्रीमती सोनिया गांधी जी ने करके दिखाया, मनमोहन सिंह जी ने करके दिखाया, यहां तक कि कई स्टेट में इसका पालन करके फ्री में राशन कार्ड देने, फ्री में राशन देने का काम शुरू किया और उससे जनता को एक बल मिला, शक्ति मिला।
मैं भाजपा पूरे प्रदेश के नेताओं का अभिनंदन करता हूं, उन्होंने ऐसा बढ़िया संकल्प पत्र दिया है, ऐसा बढ़िया मैनिफेस्टो दिया है। और यही तो डबल इंजन सरकार का डबल वायदा है। कांग्रेस गैस सिलेंडर लेकर को जो झूठ राजस्थान की बहनों से बोल रही है, उससे आपको ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। कांग्रेस का झूठ का सिलेंडर और भी महंगा है। राजस्थान की कांग्रेस की लुटेरी सरकार जनता से किस तरह खिलवाड़ करती है, ये भी राजस्थान के लोग भली भांति जानते हैं।
मैनिफेस्टो अभी 10 बजे डिक्लेयर हो रहा है। खड़गे साहब से हम आ रहे हैं, आप समझ सकते हो कि मैनिफेस्टो को हम कितना महत्व दे रहे हैं। अगर हमारे कांग्रेस प्रेसिडेंट आ रहे हैं मैनिफेस्टो लॉन्च करने में, तो हमारे मैनिफेस्टो कंट्री में सबसे ज़्यादा क्रेडिबिलिटी हम रखना चाहते हैं। और पिछली बार भी हमेशा हमने चुनाव जीतने के बाद में मैनिफेस्टो को पहली कैबिनेट की मीटिंग में रखते हैं हम लोग।
उसको हम अप्रूव करवाते हैं कि ये हमने वादे किए थे पब्लिक से, इन वादों के आधार पर आप सबको काम करना है, चाहे चीफ सेक्रेटरी हो, सेक्रेटरीज हो या कलेक्टर हो। और मुझे खुशी है, इसीलिए 97% मैनिफेस्टो पूरा हुआ।
भ्रष्टाचारी नहीं, महिला, दलित अत्याचार, बेरोजगारी, आपका पेपर लीक, इन सब ने भी gehlot सरकार ने अपना कीर्तिमान बनाने का काम किया है। और अब आपको हम विश्वास दिलाना चाहते हैं कि आने वाले समय के अंदर हमें विश्वास है कि ये gehlot जी हार का भी कीर्तिमान बनाने का काम करने जा रहे हैं। या आप लोग सब करोगे, आप लोग बनाएंगे इनका। gehlot की अधिकतर जो घोषणाएं हैं वो सिर्फ घोषणा है, वो जमीन पर हमको देखने को नहीं मिलती है। और पिछले बजट के अंदर उन्होंने जो जो हमारी घोषणाएं की थी, आप सब जानते हो कि वो जमीन पे उतरे नहीं है।
आपने राजनीतिक बयान सुने, मैनिफेस्टो को लेकर बयान है, वादों को लेकर एक दूसरे पर आप पलटवार है। आगे बढ़े अपने पैनल पर चलने के उससे पहले आज देश का सवाल क्या है? आज देश का सवाल है, राजस्थान के रण में किसके वादे में कितना दम है? वोटिंग से पहले कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी, कितना असर होगा? कौन सा मुद्दा किसके लिए मास्टर स्ट्रोक साबित होगा? बीजेपी और कांग्रेस के सामने बड़ी बड़ी चुनौतियां कौन सी हैं? इन सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ निगहत अब्बास प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जुड़ रही हैं, सुजाता पॉल प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी की तरफ से, एडवोकेट कपीश श्रीवास्तव प्रवक्ता समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं, फजील अहमद साहब राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ हैं और जितेश जेठनंदानी वरिष्ठ पत्रकार जुड़ रहे हैं। जितेश जी, आपसे ही शुरू करना चाहूंगा मैं। जितेश जी, ये जो राजस्थान का रण है, वैसे तो अमूमन पांच पांच साल का होता है, ठीक है, जितेश के पास चलता हूं, निगहत अब्बास जी भी हमारे साथ नहीं है, सुजाता पॉल जी के पास। सुजाता जी, ये जो आज वादों का पिटारा खुला है जिसमें 7 वादे जो हैं वो किए गए, हम विजुअल भी दिखा रहे हैं जब खड़गे जी आपका मैनिफेस्टो कांग्रेस पार्टी का रिलीज कर रहे हैं, क्या अब जो इलेक्शन है, मैं पिछली बार भी बहस थी आपसे, मुझे याद है, क्या अब जो पिटारा है पिटारा ही तय करता है वोटर किधर जाएगा? और इतनी सारी फ्रीबीज, सिर्फ कांग्रेस नहीं बीजेपी से भी यही सवाल पूछूंगा, इतनी सारी जो फ्रीबीज है, क्या ये एक बोझ नहीं है राज्य सरकार और राजस्व पर?
नड्डा जी को पहले बता देना चाहिए कि उनके लिए तो खुदरा है वो गड्ढा जहां पे अब उनको किया जाएगा प्रोजेक्ट, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी है ना, वो है झूठ का पुलिंदा और छूट रही है हर जगह से उनसे सत्ता। और हमने जो वादे किए हैं, क्या हमने 25 लाख की चिरंजीवी योजना नहीं दी? क्या उसमें स्वास्थ्य बीमा का फायदा लोगों ने नहीं उठाया? क्या मध्यम वर्गीय परिवार हो या गरीब परिवार हो, उनको इससे मदद नहीं मिली?
हम्म
उन्हें अपने घर बेचने नहीं पड़े, उन्हें अपने गहने गिरवी रखने नहीं पड़े, उन्हें कर्जे लेने नहीं पड़े और बेहतरीन उनको मिली स्वास्थ्य बीमा योजना। तो ये तो जरूरी है कि हम उसको बढ़ाएं। तो हमने तो उसका दायरा बढ़ाकर 50 लाख रुपए कर दिया, क्योंकि ये सपना है कि अगर हमारे लोग मजबूत होंगे, स्वस्थ होंगे तो देश भी मजबूत होगा।
हम्म
तो पहले तो राज्य से शुरुआत कर ही लेते हैं। और ये फ्री भी कैसे हुआ, ये तो इंश्योरेंस की बात हो गई। अब अगर हम बात करते हैं अपने किसानों की, तो एमएसपी पर कानून तो केंद्र सरकार को लाना चाहिए था, उन्होंने वादा भी किया था, आज तक नहीं लेके आए। तो ये फ्री भी कैसे हो गया?
हाँ।
हम तो एमएसपी पर वादा कर रहे हैं और आप देख लीजिए कि हमने जो छत्तीसगढ़ में कितने ऊंचे दामों पर धान खरीद करी कि अब भारतीय जनता पार्टी को भी आके कहना पड़ रहा है कि हम भी देंगे जी धान खरीद के लिए बहुत ज्यादा पैसे। तो सच्चाई है कि हमने जो किया है वो करके दिखाया है, काम किया दिल से, कांग्रेस फिर से। अगर हम बात करते हैं अपने मजदूरों के लिए, तो अगर हम मनरेगा की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री को क्या समझ में आएगा?
हम्म
वैसे भी आजकल तो एक पनौती मंत्री भी घूम रहे हैं देश में, लेकिन मैं प्रधानमंत्री की बात अगर करूं तो उन्होंने मनरेगा को कांग्रेस पार्टी की विफलताओं का स्मारक बताया था, मगर उनको बता दूं कि आज सत्ता उनके हाथ से इसलिए छूट रही है क्योंकि उन्होंने दिया है केवल झूठ, और वे है झूठ के पुलिंदे। और हमने जो किया है वो करके दिखाया है। और मजदूरों को अगर मनरेगा के तहत हम बेहतर काम और बेहतर पैसे देंगे तो इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
नहीं।
हम नौकरियों की बात करते हैं, हम जुमले थोड़े ही देते हैं, हम ये थोड़े ही कहते हैं कि 2 करोड़ नौकरियां देंगे, उसके बाद जिनकी नौकरियां ऑलरेडी है उनको सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर देते हैं मोदी जी।
<clears throat>
तो हम ऐसे काम नहीं करते। हम जानते हैं कि हमारे लोग मजबूत कैसे होंगे जब उनको अच्छी शिक्षा मिलेगी। तो हमने आरटीई के तहत ये भी वादा किया है, और ये वादा नहीं, ये संकल्प है हमारा, ये प्रण है हमारा कि हम अपने लोगों को पढ़ाई लिखाई करवाना चाहते हैं। हम अंधविश्वास में थोड़ी भेजना चाहते हैं कि भाई अंधविश्वास में रहो और बस उसी के तहत जीते रहो, बाकी मुफ्त के 5 किलो का अनाज दे देंगे। हम तो चाहते हैं कि हमारे लोग पढ़े लिखे हों, वो स्वस्थ हो और अपना जीवन बेहतर तरीके से गुजार सके। उनके लिए प्लेटफॉर्म है, केवल एक प्लेटफॉर्म जहां से वह ऊंची छलांग लगाएंगे और देश को आगे बढ़ाएंगे।
ठीक है, मैं पॉलिटिकल पार्टीज हमेशा ये कहती है कि साहब जरूरत और फ्रीबीज में अंतर है, ठीक है, मान गया मैं। फजील अहमद साहब पॉलिटिकल एनालिस्ट, फजील साहब ये राजस्थान का जो इलेक्शन है, एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट आप इसको, हमारे साथ निगत अब्बास भी जुड़ गई। फजील साहब एक मिनट आ रहा हूँ, एक बार निगत के पास जाऊं। निगत, सुजाता जी कह रही साहब ये तो जरूरत थी, लोगों को चाहिए था, महंगाई की मार थी, इसलिए ये सारी चीजें हमको देनी पड़ी, इसीलिए ये वादा है और यही पिटारा है राजस्थान का।
Rajasthan का क्या पिटारा है ना राकेश जी, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, हंसी आ जाएगी इन्हें अपने मुंह पे खुद ही अगर मैं इन्हें सच्चाई बता दूंगी। और सच्चाई ये है कि 5.5 लाख करोड़ का कर्जे में डूबे हुआ है राजस्थान, और ये फ्रीबीज की बातें करते हैं। सर्वे उठा के देख लीजिए, by the end of this year अगर कांग्रेस की सरकार रही, जो बनने नहीं वाली है, पर फिर भी अनुमान जो लगाया जाता है, तो 7.5 लाख करोड़ का कर्जे में डूब जाएगी ये सरकार। मैं ये जानना चाहती हूँ किस ब्लूप्रिंट के साथ आप हमें बता दीजिए कि राजस्थान में फ्रीबीज देने की बात करते हैं। आपने कहा था छत्तीसगढ़ में ये करेंगे, हम लोग गुजारा भत्ता देंगे, हम लोग महिलाओं को 500 रुपए महीना देंगे, कुछ नहीं करा। राजस्थान में फ्रीबीज तो चलो साइड में रख दो, लेकिन जो केंद्र सरकार की स्कीम्स थी, जिसकी पीएम आवास योजना के तहत लोगों को, गरीबों को घर वहां पर मिल रहा था, वो तक इन लोगों ने लेने नहीं दिया, क्योंकि इन लोगों का राजनीतिक उल्लू सीधा नहीं होता, इन्होंने फाइलें दिल्ली पहुंचाई नहीं है। और ये सिलेंडर मुफ्त की बात करते हैं, पहले वहां पर क्योंकि एक महिला है, महिला होने के नाते इन लोगों को बात भी करनी चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, बुलंद आवाज से बड़े ठहाके जरूर लगा सकते हैं ये, पर महिला सशक्तिकरण पर, महिला सुरक्षा पर इन लोगों के मुंह पर ताले लग जाते हैं और चाबी पता नहीं कहां गुमा देते हैं। आज फ्रीबीज की बात करने की राकेश भाई मुझे जरूरत नहीं है, मुझे जरूरत है इसकी कि राजस्थान की बहनें, महिलाएं, बेटियां जो गुहार लगा रही हैं मदद की, वो मदद कहां है?
नहीं निगत जी, मैं दोनों तरफ से, मैंने सुजाता जी आप थोड़ा 2 मिनट लेट थी, मैंने सुजाता जी से भी, और देखिए आपका भी जो मैनिफेस्टो है उसमें भी धनराशि है, उसमें भी एजुकेशन है, उसमें स्कूटी की भी बात कही गई है।
कहां है प्रियंका गांधी वाड्रा?
कांग्रेस कह रही साहब लैपटॉप या फोन्स देंगे, 10,000 रुपए देंगे। ऐसा नहीं कि एक तरफ है, ये निगत जी दोनों तरफ है। मैं यही आपसे समझना चाह रहा हूं कि आज का जो इलेक्शन है, देखिए मैंने दोनों स्क्रीन पर आप पढ़ सकती हैं, बीजेपी कांग्रेस के वादे आपको एक एक करके बता रहे हैं।
जी
जो इलेक्शन निगत जी हो रहा है वो इलेक्शन क्या आप मैनिफेस्टो तय करेगा, और मैनिफेस्टो में वही होगा जो जनता को चाहिए।
जी,
फ्रीबीज आप मत मानिए, आप ये सोचिए ना, आप खुद कह रही हैं 10 लाख करोड़ रुपए कर्जा है, तो ये जो बोझ राजस्व पर जा रहा है सत्ता तक पहुंचने के लिए, क्या ये ठीक है?
देखिए राकेश भाई, मैं आ रही हूं आपकी बात पर।
लॉन्ग रन में क्या ये बैकफायर नहीं करेगा?
मैं वही एग्जैक्टली मैंने इसीलिए आपको आंकड़े गिनवाए हैं कि 5.5 लाख करोड़ की इन लोगों के ऊपर ऑलरेडी कर्जा है। ashok gehlot जी की सरकार पहली ऐसी सरकार है जो जीडीपी का 30% तो कर्जा लेकर बैठी है, आरबीआई की गाइडलाइन से भी ज्यादा। तो आरबीआई खुद पूछ रहे भैया कहां से पैसा तो लाओगे और कहां से दोगे, ये बता दीजिए। और जहां तक आप मैनिफेस्टो की बात करें, जैसे मैंने कहा जरूरत, जो जरूरत की चीजें हैं वो देना, और एक वहां पर उल्लू सीधा करके फ्रीबीज बांटने में जमीन आसमान का अंतर होता है।
हाँ ठीक है, ठीक है।
और आपने बहुत ही महत्वपूर्ण बात करी, जिस बात का मैं जवाब दे चुकी हूँ।
फजील जी, कपिल जी आपके पास आ रहा हूं। निगत जी ठीक है, आपका कहना है कि ऑलरेडी राजस्थान सरकार कर्ज में है, कर्ज पर आ रहा हूं निगत जी, एक मिनट आ रहा हूं, मैंने आपका पॉइंट ले लिया।
सुनिए राकेश भाई, मैं आखिरी 10 सेकंड पर, क्योंकि बहुत जरूरी है, आपने बोला कि इलेक्शन किस पर होगा, तो राजस्थान की महिलाएं बता चुकी हैं कि राजस्थान का चुनाव महिला सुरक्षा पर होगा।
फजील साहब आ रहा हूं, कपिल जी आ रहा हूं।
जी
सुजाता एक छोटा सा 30 सेकंड में कमेंट दे रही है, फिर कपिल जी और फजील जी के पास जाना।
जी बिल्कुल
बीजेपी कह रही है ऑलरेडी कर्ज में है, ऑलरेडी कर्ज में है गहलोत सरकार, उसके बाद भी 25 लाख से 50 लाख की योजना, चिरंजीवी योजना, 10,000 रुपए जो वुमेन हेड है परिवार का उसको, 400 रुपए में सिलेंडर, ये पैसे कहां से लाएंगे?
बिल्कुल, देखिए
ऑलरेडी इतने कर्ज में है राजस्थान सरकार।
नहीं, अगर केंद्र सरकार ने चीजों को ठीक से करा होता तो आज किसी को भी ये दिक्कत ना होती, क्योंकि क्या करें, प्रधानमंत्री जी को तो बस एक ही व्यक्ति को आगे बढ़ाना है। मगर याद करा दूं आपको कि जिस देश में एक सुई नहीं बनती थी, जहां पे पैसे का कोई आय का कोई स्रोत नहीं था, उस देश को हम कहां से कहां ले गए। तब भी हमने इसरो का सपना देखा, तब भी एम्स बनाया, तब भी लोगों के लिए उनको आगे बढ़ाने के लिए योजनाएं लाए, उन्हें पढ़ाया लिखाया। ये थोड़े ही है कि अब इनके राज में तो देखो आप, वो क्या नाम है उनका, वो बाबा इनके है ना एक राम रहीम, उनको छुड़वा दिया, उन्होंने पेरोल ले लिया क्योंकि अब चुनाव है, वहां पे इनको ये काम करने की जरूरत है।
ठीक है,
भाई जब ये करते हैं तो वाह वाह होता है, और जब दूसरे करते हैं तो सवाल उठाते हैं।
ठीक है, ठीक है, आ रहा हूं, मैं पॉइंट ले लिया, मैं उस पर आता हूं, उस पॉइंट पे आ रहा हूं, एक मिनट आ रहा हूं, सुजाता पॉल जा रहा हूं।
आखिरी बात कह रही हूँ, 55 लाख करोड़ का कर्जा था देश पर।
एक बार एडवोकेट कपिल श्रीवास्तव जी के पास चलूं, लेकिन पहले फजील अहमद साहब पर। फजील साहब, ये जो इलेक्शंस हैं, इस इलेक्शंस में आप ध्यान से देखिए रैलीज को, <clears throat> भाषण को, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को, इसमें आपको घोषणाओं का अंबार दिखाई पड़ेगा, वादों का पिटारा। क्या साहब, पूरी ट्रक ले लीजिए वादों की, इतने वादे हैं। तो क्या इलेक्शन चेंज हो रहा है? मैं हमेशा कहता हूं ये चीजें, ये आचरण साउथ में था, नॉर्थ में उतना नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे ये नॉर्थ में बढ़ता जा रहा है। तो क्या अब इलेक्शन बदल रहा है? क्या जो जनता है उसका ही माइंडसेट चेंज हो गया है? जनता भी कहती है साहब आप पहले कागज बताओ इसमें क्या क्या है, कितना पैसा किसको मिलेगा, कितनी धनराशि मिलेगी, स्कूटी कहाँ है, लैपटॉप्स कहाँ है, फ्रीबीज कहाँ है। तो क्या इलेक्शन और जनता और राजनेता तीनों चीज बदल गई है? पहले जो इलेक्शन होता था वो मुद्दों के आधार पर होता था कि साहब पॉलिसी की बात होती थी, मुद्दों की बात होती थी, इन्वेस्टमेंट की बात होती थी, बड़े सुझावों की बात होती थी। अब जो लड़ाई है, जो मैंने देखा इस चुनाव में, वो लड़ाई इस बात की है कि किसके वादे की फेरिस्त कितनी लंबी है।
रजत भाई, पहले संविधान और कानून से अलग हट करके राजनेता का अपना व्यक्तित्व नैतिकता होती थी।
हाँ
एक नैतिकता होती थी कि अब देश के प्रति हमारा क्या समर्पण है। अब आप देखिए मध्य प्रदेश के चुनाव में, याद दिला रहा हूं आपको अमिताभ बच्चन की फिल्म, अमिताभ बच्चन चुनाव लड़े थे इलाहाबाद से, याद है आपको?
बिल्कुल याद है।
उस समय दूरदर्शन ने अमिताभ बच्चन की फिल्म देखने से चुनाव आयोग ने रोक दिया था। चुनाव आयोग ने दूरदर्शन पर अमिताभ बच्चन की फिल्म चलाने से रोक दिया था। लेकिन मध्य प्रदेश के चुनाव में प्रधानमंत्री किसानों को 2000 रुपया अकाउंट में डाल दिए। तो क्या चुनाव आयोग के अंदर नैतिकता है? कानून भी नहीं है। आचार संहिता का उल्लंघन है कि आप ठीक चुनाव के बीच में किसानों को 2000 रुपया डाल रहे, तो ये तो उनको प्रलोभन देना हो गया ना किसी तरह से। और मैं बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी के जितनी सरकारें हैं, जिन जिन राज्यों में एक यूनिट बिजली फ्री नहीं है, किसानों तक की बिजली फ्री नहीं। उत्तर प्रदेश में तो किसान ट्यूबवेल पे मीटर लग गए।
और सबसे महंगी बिजली उत्तर प्रदेश में, यानी अगर घर बंद है आपका तो 1000 रुपया महीना आपको मिनिमम चार्ज देना पड़ेगा। और जहां जहां बीजेपी की सरकार नहीं है, 100 यूनिट 200 यूनिट पूरे हर राज्यों में बिजली फ्री है। 2014 के बाद जब जीएसटी कानून लगा देश के अंदर, 28% तक जीएसटी लिया जा रहा है, जिसमें राज्य सरकार का भी हिस्सा और केंद्र सरकार का भी हिस्सा है। और ये 2014 के बाद 1,50,000 करोड़ रुपया देश को फायदा हो रहा है हर महीने। तो क्या जो देश की जनता से आप 1,50,000 करोड़ या 1,40,000 करोड़ जो कमा रहे हैं, उससे उन जरूरतमंद लोग जो जिनको आवश्यकता है, जो कम संसाधन युक्त नहीं है, अगर उनको कुछ सहूलियत दी जाए तो भारतीय जनता पार्टी एक तरफ ये कहती है कि ये तो फ्री की चीज बांट रहे, और फिर अगले पल कहती है कि हम भी तो 80 करोड़ को 5 किलो अनाज दे रहे, मतलब वो भी फ्री दे रहे, अपना फ्री
हाँ ठीक है निगत जी, एक छोटा जवाब दे दी, फिर कपिल जी के पास जा रहा हूं। एक मिनट फजील साहब, जरा ही जवाब ले लूं।
जी।
एक तो इन्होंने बताया जो बिजली के चार्जेस वाली बात, जहां जहां बीजेपी गवर्नमेंट है। दूसरा वो कह रहे हैं कि साहब 80 करोड़ को तो आप ही राशन दे रहे हैं फ्री में, तो अगर कोई स्टेट में कोई मुख्यमंत्री या जो चुनाव लड़ रहा है अगर वो कुछ वादे करता है तो इसमें गलत क्या है? निगत अब्बास जी।
नहीं, मैं आपको फिर वही बात कहूंगी, बहुत जरूरी है राकेश भाई कि हम एक बात को स्पष्ट रूप से समझ लें। जो 80 करोड़ परिवारों को राशन की बात हम कर रहे हैं वो हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कोविड के दौरान जिन जिन परिवारों ने जोखिम उठाए हैं और दिक्कतें हुई हैं, ये आप और हम शायद प्रिविलेज फैमिली से आते तो हम समझ नहीं पाएंगे, तो वो जरूरत है।
मान लिया
कितने लोगों के घर आबाद नहीं बर्बाद हुए ये हमें पता है, और यही कारण है कि उस चीज को दिया जा रहा है जो राज्य सरकार, और मैं तो कह रही हूं राजस्थान सरकार, इन सरकारों ने मना काहे नहीं कर दिया?
कोविड में व्यवस्था खराब हुई, सही कह रहे।
क्यों इन्होंने नहीं कहा जी हम नहीं देंगे, ये पैसा आप अपने पास रखें, हम अपनी सरकार को खुद देंगे? खुद काम
ठीक है,
नहीं तो कम से कम 200 यूनिट बिजली तो फ्री करना चाहिए ना आपको।
नहीं करा इन्होंने। केंद्र सरकार जो दे रही है वो तो कटोरा लेकर ये खड़े हो जाएंगे। खैर वो बात का मुद्दा नहीं।
उत्तर जितना भी बीजेपी राज्य में है, 200 यूनिट बिजली भी तो फ्री कर देना चाहिए।
सुनिए, मैं किसी के बीच में नहीं बोली, सुनिए राकेश भाई, सुनिए मेरी बात, इनको बोलिए मेरे बीच में ना बोले,
सुन लीजिए, नहीं आपको याद दिला रहा है,
नहीं बोल रहे आप
इनको बोलिए मेरे बीच में ना
आप भूल
कंप्लीट करिए।
बोले।
जाती हैं।
मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी मुख्यमंत्री, राकेश भाई कोई भी मुख्यमंत्री पैसा दे, पर मुझे दिक्कत वहां आ जाती है जब कर्नाटक में ये लोग झूठे झूठे वादे करते हैं कि हम ये फ्री बीज देंगे और हम 3000 रुपए देंगे, जो ग्रेजुएट है जिनको जॉब नहीं मिल रही महिलाओं को इतना पैसा देंगे, और उप मुख्यमंत्री कर्नाटक के ऑन रिकॉर्ड, मैं नहीं कह रही हूँ राकेश भाई, उठाकर देख लीजिए, सुनिए मेरी बात, सुजाता जी बीच में मत बोलिएगा।
450 रुपए का सिलेंडर का वादा छत्तीसगढ़ में। अरे आप बताइए कि आपके नेता चीफ कारपेंटर ने कहा कि 600 रुपए का उज्ज्वला योजना सिलेंडर मिलेगा, मगर जब राजस्थान में देखा कि 500 रुपए का सिलेंडर सब बहनों को मिल रहा है, तब जाकर छत्तीसगढ़ में कहा कि 450 का सिलेंडर देंगे।
उप मुख्यमंत्री ये कह देते हैं पूरे एक साल तक हम पैसा नहीं दे पाएंगे, हम फ्री भी नहीं दे पाएंगे क्योंकि बजट ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास तो पैसा ही नहीं है। तो भैया तुमने वादे क्यों करे थे? राकेश भाई मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रही हूं, इधर उधर की डीके नहीं हाँकती इनकी तरह, मैं डीके नहीं हाँकती हूं इनकी तरह। इनसे पूछिए कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री ने क्यों कहा एक साल तक हम वादे नहीं पूरे करा।
अरे आप लोग नकल भी करेंगे तो उसके लिए अकल चाहिए, पर पनौती है आप, पनौती इस देश के लिए, और गर्त में डुबो दिया पनौती ने देश को।
झूठ बोलने की सरदारी आप करिएगा, हम नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे। जनता को पहले बरगाइएगा, फिर झूठ बोलिएगा और फिर यहां बैठकर भाषण सुनाइएगा तो मैं नहीं सुनूंगी।
देश आज पूछ रहा है कि हमारे अधिकार कहाँ है, देश पूछ रहा है कि मेरे को पढ़ाई का अधिकार दो, मेरे को
मुझे बताइए कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री ने क्यों बोला ये, और नहीं था पैसा तो झूठ क्यों बोली आप, क्यों बोली झूठ?
आप लोग यहाँ पर महिला सशक्तिकरण का नाटक करेंगे, आप लोग यहाँ पर फ्रीबीज का नाटक करेंगे, आप लोग यहाँ पर महिला उत्पीड़न के बारे में कोई जवाबदेही आपकी नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर चिल्लम चिल्ली जरूर करिएगा।
निर्भर होना है तो नौकरी का अधिकार दो। आपने नौकरियां छीन ली है, आप लोगों ने पेंशन छीन ली है। आप लोग चाहते हैं कि लोग गरीब बने रहे और मुफ्त के राशन पर निर्भर रहे। अरे जो उत्तरकाशी में टनल में 41 लोग फंसे हुए हैं, प्रधानमंत्री से पूछो कि कब जाएंगे वो वहां पर।
राकेश भाई सवाल रखा है, सवाल पूछिए इनसे, जवाब मांगिए, चिल्लम चिल्ली मत करिए मैडम। जब जवाब नहीं होता तो चिल्लम चिल्ली पर आ जाते हैं आप, और आपके प्रवक्ता मत करिए मेरे सामने।
बताओ उनसे कि चार धाम प्रोजेक्ट उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है, इधर उधर कैंपेनिंग करना छोड़ दे और जाए।
मैं यहाँ पर बेइज्जत कर दूंगी कांग्रेस को, क्योंकि आप लोग इज्जत के लायक नहीं हैं।
वो 41 लोग जो सिलक्यारा के टनल में फंसे हुए हैं उनको बाहर निकाले।
बोलिए इन्हें बोलिए राकेश भाई, इन्हें बोलिए, पहले मेरे सवाल का जवाब दे, मैं नहीं बोलूंगी ऐसे।
अरे बाहर निकलवाए, क्योंकि इधर उधर कैंपेनिंग करने के लिए नड्डा जी काफी है। वादे करने और वादों को निभाना आप लोगों को आता नहीं है।
ठीक है,
और हमने ये देख लिया है, देश ने देख लिया है 2014 के
अब राकेश भाई इनका प्रवचन हो
मैं एक मिनट आ रहा हूं,
बाद इनका।
गया हो तो मैं अपनी बात रखूं।
एक बार कपीश जी को भी जोड़ लेने दीजिए। एक मिनट, एक मिनट, निगत जी आ रहा हूं, आपस में विवाद नहीं।
नहीं राकेश भाई मेरा एक सवाल आप लेके नहीं गए, मेरा एक सवाल नहीं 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 राकेश भाई, ये पूरे टाइम हैकल कर रही थी मैं, ऐसे डिबेट नहीं करती हूँ।
एक मिनट, निगत जी, मुझे एक ओपनिंग कमेंट लेना है। कपीश श्रीवास्तव जी समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मेरे साथ हैं। मैं निगत जी, मुझे सिर्फ,
राकेश भाई मेरा पहले मेरे सवाल का जवाब इनसे लीजिए। राकेश भाई पहले मेरे सवाल का जवाब इनसे लीजिए, जो फ्रीबीज का वादा नहीं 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 लिया ना आपने, ये बीच में बोल रही हैं।
मैं बिल्कुल ले रहा हूं, मैं बिल्कुल ले रहा हूं, मैं अभी आ रहा हूं, एक मिनट रुकिए। कपीश श्रीवास्तव जी के पास जाना, आ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं, ये मैं तय करूंगा निगत जी, ये मैं तय करूंगा, मुझे जब पूछना
आप इनसे पूछिए कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री ने झूठे वादे कर कर ये क्यों कहा मेरे पास पैसा नहीं है,
राजस्थान में
होगा मैं पूछ लूंगा, आपने सवाल रखा मैं कर लूंगा।
3 साल तक वादे पूरे नहीं कर पाऊंगा।
मेरे एक पैनलिस्ट और है जिनसे मैंने ओपनिंग कमेंट नहीं लिया है, आ रहा हूं, एक बार म्यूट कर दिए।
आओगे गड्ढे में, बता दो नड्डा जी को।
कपीश श्रीवास्तव जी, कपीश जी, <clears throat> चुनाव की चर्चा है, समाजवादी पार्टी भी चुनाव लड़ रही है, जो इतने बड़े बड़े वादे हैं वो वादे क्यों? आदमी कहता साहब आप हम पे ट्रस्ट करिए, इस पॉलिसी की बात करेंगे, एजुकेशन की बात करेंगे, हॉस्पिटैलिटी की बात करेंगे, हॉस्पिटल की बात करेंगे, लेकिन साहब 50 लाख बिल्कुल फ्री। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं इसके खिलाफ हूं, अच्छी बात है अगर कोई स्टेट कोई ऐसी पॉलिसी लाता है जिसमें 50 लाख रुपए तक का इलाज हो सकता है तो ये मुझे लगता है ठीक है। कई लोग ऐसे भी, एक बड़ा सेक्शन है देश के अंदर और राज्यों में जिनके पास अभी भी हेल्थ इंश्योरेंसेज नहीं है, अमूमन लोगों ने ली है, वो चले जाते हैं, बिल्कुल फ्री में इलाज हो जाता है, इंश्योरेंस पॉलिसी वाले पैसा दे देते हैं। लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिनके पास आज भी इंश्योरेंस पॉलिसीज नहीं है, उनके लिए बहुत अच्छी स्कीम है, मैं मानता हूं। लेकिन इसका लेवल कहां होगा? 25 से 50, 50 से 75, 75 से 1। मैं तो कहूंगा साहब जनता का फायदा है, लेकिन ये जो बोझ है, मैं ये नहीं कि ये कांग्रेस की स्कीम, बीजेपी की भी स्कीम से जो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में वादा किया है, यहां पर राजस्थान में स्कूटी का भी वादा है, ये जो एक्सपेंडिचर है क्या ये टैक्स पेयर्स के ऊपर नहीं है, राजस्व के ऊपर बोझ नहीं है? और ये बोझ कब तक सरकारें सहेंगी सिर्फ सत्ता में आने के लिए? कपिल श्रीवास्तव जी।
राकेश भाई, सबसे पहली चीज तो यह है कि सरकार के पास टैक्सेस के अलावा और कौन सा पॉकेट होता है? उसी से तो राजस्व आता है और राजस्व फिर उसके बाद खर्च होता है।
हाँ, ये एक बात जरूर है कि हमारा जो संविधान है वो कल्याणकारी राज्य की अवधारणा के साथ स्थापित है,
मानता हूं वेलफेयर,
तो बिल्कुल वेलफेयर कंट्री होने के वजह से हमें निश्चित तौर पे हम जो जिन परिस्थितियों में रह रहे हैं वहां अपलिफ्टमेंट के लिए हमें कुछ ना कुछ फंड खर्च करने होते हैं।
हाँ,
बेहतर ये होता है कि जो भी पार्टियां अपना ये लेकर के आ रही हैं उनको एक रोड मैप देना चाहिए कि भैया ये चीज हमारी स्कीम में है और इसकी प्रतिपूर्ति हम इन इन चीजों से करेंगे। और कहने के लिए आप रेवड़ी बांट दो उसके बाद पूरा नहीं होता है। आपने मोस्टली देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने जितनी भी रेवड़ियां बांटी हैं आज तक पूरी नहीं हुई। ना किसी को 15 लाख रुपए मिले, ना 2 करोड़ नौकरी प्रतिवर्ष दी गई केंद्र सरकार के अंदर, ना ही जो है वो बनारस क्योटो बन सका, ना 150 स्मार्ट सिटी बन सकी। तो देखिए, वो अमित शाह जी ने तो खुद ही कहा था कि भाजपा जो है वो जुमले फेंकती है और ये जुमला था जो हमने कहा था। तो अब इन पर तो कोई यकीन नहीं करता। हाँ, इतना जरूर है कि कांग्रेस को भी एक चीज जरूर करनी चाहिए, अगर आप इतने लाख की बात कर रहे हैं कि आप फ्री कर रहे हैं तो कम से कम आपको रोड मैप देना चाहिए कि हम इसकी प्रतिपूर्ति कहां से करेंगे। ये बिल्कुल मैं मान सकता हूं कि राजस्थान सरकार अगर 5 लाख करोड़ रुपए के डिफिसिट में चल रही है, राजस्व घाटा, तो भारत सरकार को भी तो घाटा है। और हम तो एक बात कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने जो रेवड़ियां फ्री में चलाई, जो 5-5 किलो अनाज वाली, जो शौचालय वाली, 12,000 में कौन सा शौचालय बनता है, 1,75,000 में कौन सा आप जो है वो मकान बना के गरीबों को दे दे रहे हैं। हाँ, लेकिन जो वर्ल्ड बैंक से आपने पैसा उठाया 105 लाख करोड़ रुपए, जो कि 10 साल में आपने अकेला प्रधानमंत्री होकर के उठा लिया, 14 प्रधानमंत्रियों ने मिलकर 55 लाख करोड़ उठाया, तो ये आपको बताना चाहिए कि वो पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे आपने कहाँ खर्चा किया, क्योंकि आईआईटी आपने दिया नहीं, आईआईएम आपने दिया नहीं, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आपने दिया नहीं, डीआरडीओ आपने दिया नहीं, भाभा एटॉमिक सेंटर आपने दिया नहीं, प्रक्षेपण केंद्र आप दिया नहीं, तो आपने दिया क्या? डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आपने दिया नहीं, सीएसटी आपने नहीं दिया, आपने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नहीं दिया।
ठीक है, आ रहा हूं, ठीक है,
तो तमाम ऐसी चीजें हैं जो इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे ये शून्य है। और भारतीय जनता पार्टी ने ये सारे पैसे उठा करके वोट खरीदने के नाम पर, कभी किसान सम्मान निधि के नाम पर, तो कभी 5 किलो के अनाज के नाम पे, कभी जो है
ठीक है, ठीक है। मैं एक बार जवाब,
राकेश भाई, मैं आना चाहूंगी
शौचालय के नाम पर दे
कपिल जी जो आपने
इस बात पर।
करके नहीं किया।
सवाल पूछा है, कपिल जी जो आपने सवाल पूछा है, निगत जी एक बार आप रिप्लाई दे दीजिए।
लेकिन
राकेश भाई, एसी के कमरों में बैठकर न राजनीति होती है, ना पता चलता है कि सड़क पर क्या हाल है और जनता का क्या हश्र हो रखा था। तो कांग्रेस की सरकारों में अगर ये एसी के कमरों में ना बैठे होते तो इन्हें पता होता कि जनता कितनी त्रस्त थी, और आज अगर एसी के कमरों से बाहर निकालकर सड़कों पर घूमेंगे तो पता चलेगा कि जनता कितनी खुश। और यही कारण है जो इन लोगों का गठबंधन बना है ना, वो डर के मारे ही इन्होंने बनाया है। आज इन्होंने टॉयलेट्स की बात करी, शर्म आनी चाहिए कांग्रेस पार्टी का और उनके समर्थकों को टॉयलेट के ऊपर सवाल उठाने के लिए, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनकी सरकारें इतनी साल रही, उसके बाद 5 दशकों से ज्यादा सरकार होने के बावजूद इन लोगों ने महिला की वो पीड़ा नहीं समझी कि वो जाती थी सुबह सुबह 5 बजे और वहां पर ओपन डेफिकेशन करना पड़ता था और न जाने कितनी महिलाओं का रेप हो गया।
ऐसे हो गए कितना?
तो मत बोलिएगा, और बोलते हुए शर्म आनी चाहिए, क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी की इकलौती ऐसी सरकार है जिसने इस पीड़ा को समझा। इतनी बेसिक चीज टॉयलेट आप लोग नहीं बना पाए, आज महिलाएं 22 करोड़ महिलाएं अपने घरों में सुरक्षित बैठी हैं, ओपन डेफिकेशन में उन्हें जाना नहीं पड़ता, उन्हें पता है कि मैं सुरक्षित हूं और ओपन डेफिकेशन की जरूरत मुझे करने की जरूरत नहीं है, मैं
क्या झूठ बोल रही है।
प्रधान ही 6000 रुपए खा लेता है।
पेड़ पे लटकूंगी नहीं। और इन्होंने क्या बात करी, घर की बात।
6000 रुपए में कौन सा शौचालय खड़ा है?
अरे जाइए पीएम आवास योजना के तहत देखिए महिलाओं को कितने घर मिले हैं, कितने 75% से भी अधिक महिलाओं के पास आज अपने घर है।
आपने क्या आपने सत्यापन कराया है? सबसे बड़ा भ्रष्टाचार तो आपके शौचालय के ही अंदर है। सबसे बड़ा भ्रष्टाचार तो आपके द्वारा जो आवास बांटा जा रहा है 1,75,000 रुपए, उसमें
आज वो महिला कह सकती है कि मेरा अपना घर है। तो पीएम आवास योजना के ऊपर सवाल उठाने की जहमत आप मत
ठीक है, मैं
50,000 रुपए तो सभापति और पार्षद ही ले लेते हैं।
उठाइएगा, क्योंकि यहां फिर एक्सपोज हो जाएंगे।
ठीक है,
मेरे सामने झूठ मत बोलिएगा, पहली बात।
ठीक है,
और ये गरीबों की बात करते हैं,
जो सच्चाई है वो भ्रष्टाचार आपके सामने
एक मिनट कपिल जी सुनने दीजिए,
किसान किसान सम्मान
आ चुका है।
समझने दीजिए क्या बता रही है निगत जी।
निधि योजना के तहत जाकर पूछिए, जो कांग्रेस की सरकारों में सारे किसान आत्महत्या कर लेते, राजस्थान में आज भी वही हश्र है।
निखिल जी भ्रष्टाचार अपना नहीं बता रही है कि आयुक्त इन्होंने जो 5 लाख रुपए
ठीक है, आ रहा हूं
आज किसान भारतीय
का दिया था
कपिल जी,
जनता पार्टी के लिए
उसमें तो रुपयों का
एक मिनट आ रहा हूं। एक बार जितेश
आज सबसे महत्वपूर्ण इसीलिए है क्योंकि
गर्भाशय निकाला गया तो रुपयों का
जेठालाल,
हम लोगों ने काम करा है।
गर्भाशय।
किसान सम्मान निधि योजना के तहत उन्हें आश्वासन, उन्हें पैसा, उन्हें वो मदद मिली है जिसकी पुकार न जाने कितने सालों तक कांग्रेस पार्टी से ये लोग लगाते हैं।
जितेश जी वरिष्ठ पत्रकार राजस्थान से भी जुड़े हैं, उनके पास भी चलना है। आ रहा हूं निगत जी, जरा ग्राउंड जितेश जी हमारे साथ हैं, वरिष्ठ पत्रकार राजस्थान से, बहुत स्वागत है।
अरे पूरी रिकॉर्डिंग भेजी गई है तो पूरा।
आ रहा हूं सुजाता जी, आ रहा हूं, जरा राजस्थान समझने दीजिए मैम, समझने दीजिए क्या है वहां पर।
सुजाता जी मत बोलिएगा, कर्नाटक पर जवाब दीजिएगा पहले, उप मुख्यमंत्री ने क्यों कहा कि पैसा नहीं है, उसके बाद मुझसे सवाल पूछिएगा।
आ रहा हूं, निगत जी एक मिनट आ रहा हूं। आपस में कोई विवाद नहीं, आपस में कोई विवाद नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं। जितेश जी के पास जाना है, क्या जितेश जी आपको मेरी आवाज मिल रही है? ठीक है, हम फिर से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। सुजाता जी, 3-4 इश्यूज हैं जिस पर बीजेपी बहुत फोकस्ड है राजस्थान में। पहला करप्शन का इश्यूज है। जितेश जी आगे, जितेश जी आऊंगा, रुकिएगा। सुजाता जी, करप्शन पर लाल डायरी की बात चल रही है, लॉ एंड ऑर्डर की बात है, उदयपुर वाली घटना की बात है, और कांग्रेस का जो अंदरूनी विवाद है, ये 3-4 इश्यूज हैं जो राजस्थान में बीजेपी जिस पर अटैक कर रही है कांग्रेस पार्टी को। आपका वक्तव्य सुजाता जी।
सच्चाई ये है कि अंदरूनी विवादों के बारे में ये बात ना करे तो अच्छा है। हम तो कांग्रेस है, कांग्रेस भारत के डीएनए में और भारत कांग्रेस के डीएनए में। मगर इनको देखिए, ये बात कर रहे हैं अंदरूनी, और जब इन्होंने अपना मैनिफेस्टो रिलीज किया तो कैसे झटक दिया था हाथ वसुंधरा राजे सिंधिया ने गजेंद्र सिंह शेखावत जी का, क्योंकि उन्होंने छीन लिया था उनके हाथ से मैनिफेस्टो, फिर उन्होंने उठा के नहीं दिया।
हाँ
तो इनके अंदरूनी कला के बारे में तो कम ही बात किया जाए, ये जनता भी अब जानती है।
ठीक है,
और मोदी जी के अलावा इनके पास नेता दूसरा है कौन? जहां तक भ्रष्टाचार की बात है तो ये तो मतलब मुंगेरी लाल है, तो हवा हवाई तो बातें करेंगे, खुद भी सपने देखते हैं मुंगेरी लाल वाले, दूसरों को भी सोचते देखेंगे, इसीलिए लाल डायरी लाए। अरे लाल डायरी में जो कुछ है वहां पे ईडी तो भेजो। वैसे तो ईडी इन्हें ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री के घर भी भेज देना चाहिए था, वो नहीं भेज पाए। लेकिन जब लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं ना, तो मैं इनसे जानना चाहती हूँ मणिपुर में जो हुआ उसके बारे में भी बता दें। अब राजस्थान की बात हो रही है तो कर्नाटका की बात कर रही है, भाई बता दो कि राजस्थान में आप लोगों के जो तीन युवा मोर्चा के लड़के थे जिन्होंने एक बच्ची के साथ बलात्कार किया, उनको कितने घंटे में पकड़ा? 4 घंटे के अंदर। और जहां तक बात है जो उदयपुर वाली घटना, उसे कितनी देर में पकड़ा गया? 4 घंटे के अंदर। तो ये बातें बड़ी बड़ी करते हैं मगर चीजों को संभाल नहीं पाते हैं। कांग्रेस फिर से इसलिए आएगी क्योंकि काम किया है दिल से।
ठीक है, आ रहा हूं निगत जी, मैं आपसे जवाब लूंगा। एक बार जितेश के पास चलते हैं। जितेश, ये जो वादों का पिटारा है बीजेपी और कांग्रेस का, ये ग्राउंड पर कितना काम कर रहा है? जो जनता घर में बैठी हुई है, टेलीविजन देख रही है, अखबार पढ़ रही है, इस मैनिफेस्टो को देख रही है, वो कैसे देखती है? आपके हिसाब से तीन बड़े इश्यूज जो राजस्थान के वोटर्स के दिल और दिमाग में है, जो इस चुनाव को तय करेंगे कि वो किसके पक्ष में है, भाजपा के या कांग्रेस के? जितेश।
देखिए सर, सबसे बड़ा राजस्थान का जो इलेक्शन है, मैं अभी सर पूरे सभी जिलों के अंदर जाके आया हूँ। राजस्थान का जो इलेक्शन है सर, कास्ट बेस होता है दरअसल। यहाँ पर जो इलेक्शन है वो पोलराइजेशन इस तरह से यूपी की तरह इलेक्शन नहीं होता। यहाँ आप जो भी देखेंगे तो कास्ट बेस्ड इलेक्शन होता है, यानी कास्ट के आधारित इलेक्शन है। तो राजस्थान में बड़ी कास्टों की बात करें तो जाट, गुर्जर और मीणा। तो जो इस वक्त मुझे नजर आ रहा है कि राजस्थान में जो जाट समाज है वो बटा हुआ नजर आ रहा है। गुर्जर समाज की बात करें जो पिछली बार सचिन पायलट के साथ नजर आया था, इस वक्त गुर्जर समाज पूरी तरह से कांग्रेस पार्टी से नाराज नजर आ रहा है। और बात करें इश्यूज की तो पेपर लीक एक बड़ा इशू है।
हाँ
हालांकि बीजेपी गवर्नमेंट में भी पेपर लीक हुए थे, लेकिन इस इतनी बड़ी संख्या में पेपर लीक होना, 17-18 पेपर लीक होना, इससे युवा बड़ा परेशान है। और जहां जहां भी मैं जाके आया तो यूथ बड़ा परेशान है। उनका कहना है कि बार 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 पेपर लीक होता है, आखिर कब तक। और सबसे बड़ा इशू मुझे लगा पेपर लीक का है, बेरोजगारी का है। और राजस्थान में सर रोजगार नहीं है। यहाँ सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे ये है कि राजस्थान के अंदर आम आवाम के अंदर एक प्रॉब्लम ये है कि बेरोजगारी की एक बड़ी समस्या है।
हाँ,
तो मुझे लगता है कि एक बेरोजगारी एक बड़ी प्रॉब्लम है। बात किसानों की करें तो किसानों का दोनों पार्टी ने दावा और वादा किया है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इम्प्लीमेंटेशन धरातल पे होता है। जब सत्ता आ जाती है तो सब कुछ भूल जाते हैं। राहुल गांधी ने कहा था कि 10 दिन में कर्जा माफ हो जाएगा, 1 2 3 4 10, 10 तक गिनती गिनी थी, लेकिन अब कांग्रेस बीजेपी पे डाल रही है और बीजेपी कांग्रेस पे डाल रही है। कांग्रेस तो कह रही है कि नेशनलाइज बैंकों का कर्जा हम माफ नहीं करेंगे, ये केंद्र सरकार का काम है। जब उस समय जब घोषणा पत्र जारी किया था उस समय पहले ही ये बताते थे कि भाई ये केंद्र सरकार का काम है, ये हमारा काम रहेगा। आज भी इन्होंने कहा कि हम ब्याज माफ कर देंगे, तो अब अभी भी बता देंगे कि केंद्र सरकार माफ करेगी या ये माफ करेंगे। दोनों ही पार्टी एक दूसरे को फुटबॉल बना हुआ है। किसान तो मुझे ऐसा लगता है कि किसान को तो सिर्फ उपयोग में लिया जाता है कि एक सत्ता प्राप्ति के लिए वोट बैंक के रूप में उपयोग में लिया जा रहा है। बेसिकली सर किसान जो वर्ग है वो बड़ा परेशान है, हताश है कि वहां पर उनको वादे और दावे किए जाते हैं। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो फसल बीमा योजना है उसका लाभ जरूर किसानों को मिल रहा है।
ठीक है,
और राजस्थान में मुझे लगता है सर, जो मैं समझ पाया हूँ, मैं कल सर जयपुर के कुछ इलाकों में घूम रहा था, तो यहाँ पर सबसे बड़ी जो समस्या है जयपुर के अंदर, वो राम मंदिर के नाम पर वोट कर रहे युवा। ये मैं बड़ा मिरेकल था क्योंकि आज मोदी आ रहे हैं, मैं गया था कुछ जगह पे, 3-4 विधानसभा है, हवा महल, किशनपोल, आदर्श नगर, ये जो 3-4 विधानसभा है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कुछ ही देर बाद रोड शो है, वहां पर सर राम मंदिर के नाम पर, राष्ट्रवाद के नाम पर वोट पड़ रहा है, क्योंकि राजस्थान एक ऐसा स्टेट है, बॉर्डर स्टेट है। तो मुझे लगता है कि यहाँ जो फेस है राजस्थान में वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, वो ही यहाँ पर फेस है और वो ही वहाँ यहाँ पर मतलब नेता है, यहाँ पर कोई फेस नहीं।
ठीक है, आ रहा हूं। ठीक है फजील साहब, आप निगत जी, 2-3 इश्यूज। एक किसानों की समस्या है और किसान बीजेपी और कांग्रेस दोनों की तरफ देख रहे हैं, कह रहे हैं साहब फायदा कहीं से भी नहीं होगा। दूसरा जितेश जी कह रहे हैं कि साहब राम मंदिर भी एक इशू है राजस्थान के अंदर, ये तो एडवांटेज बीजेपी। निगत अब्बास।
राकेश भाई, अब अगर देश की, सिर्फ राजस्थान की नहीं, पूरे देश की जनता अगर ये कह रही है जो राम को लाए हैं हम उन्हें लाएंगे, तो ये तो जनता का मत है, जनता की इच्छा है, हम तो नहीं कह रहे, सबका विश्वास है। अब उन्हें पता है कि कौन भगवान श्री राम को काल्पनिक बनाता है और कौन भगवान श्री राम के चरणों में अपने आप को समर्पित कर देता है, हम उसे ही लाएंगे, तो ये तो जनता का मत है, मुझे कहने की जरूरत ही नहीं है।
आप तो भगवान राम को ला रहे हैं, समर्पित कहाँ कर रहे हैं?
आज भारत ने अपना मन बना लिया। खैर,
आप तो अहंकार
शर्म नहीं आती है,
आपके सवाल पर आऊं, सुनिए, मैं
दिखा रहे हैं।
राम को लाए हैं और
किसी के बीच में नहीं बोली हूं,
कपिल जी एक मिनट ना, देखिए
शर्म
तो
मैं किसी के बीच में
क्या है,
भगवान
आनी चाहिए
अगर एक एक करके आप लोग नहीं
नहीं बोली हूं, सब पकाने लगते हैं तो बीच में
राम को लाने वाला
बोलना, बिल्कुल एक मिनट निगत रुक
चीखने लगते हैं,
कोई नहीं है।
जाइए।
मेरे बीच में मत
से भी
राम आपको
बोलिए,
कपिल जी
भी लाए,
बड़ी हो गई है।
मैं आपके
राम ने मोदी को
मेरे बीच में मत
पास आया था,
भी लाए हैं।
बोलिएगा, मैं बड़ी तसल्ली से
जो
भगवान श्री
भगवान से बड़ी हो गई है।
सुनती हूँ
राम
आपका समय था आपको
सबकी बात।
के बारे
आप
मैंने पूरा
में
भगवान राम को ले
समय दिया था, मैं दोबारा आपके पास
आप कहेंगे कि
राकेश भाई इन्हें चुप कराइए।
आऊंगा।
आप लाए हैं।
राम का मुद्दा है, अयोध्या का मामला है, यूपी की पार्टी आप रिप्रेजेंट करते हैं, मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन किसी की बारी में मत बोलिए प्लीज प्लीज।
जिस राम पूरे विश्व बजाया, आप जो है उसको लेके आ रही है। इतने अहंकार हो गई आपको,
निगत कंप्लीट करिए, उसके बाद फजील अहमद जी के पास।
राकेश भाई, भगवान श्री राम का नाम क्या ले लिया, ये तो तपतपाने लगे और यही जनता देख रहे हैं और यही एक्सपोज हो जाते। खैर, मुझे उस पर जाने की जरूरत नहीं है, जनता ने देखा है। खैर, आपके सवाल पर आऊं मैं राकेश भाई, उससे पहले मेरी बहन ने यहाँ पर बहुत सारी बातें रखी कि युवा मोर्चा और अरे सुनिए मेरी बात, सुनिए मेरी बात, राजस्थान के बारे में बात हो रही है, सुनिए मेरी बात कान खोलकर।
इतना घमंड नहीं होना चाहिए कि आप भगवान राम को लाएंगे। आप भगवान राम को लाएंगे,
क्या सुने?
पीसीआर एक
सुजाता जी ने
आपको भगवान राम ने
बार
यहाँ पर एक बात बोली
लाया है।
कपिल जी को म्यूट कर दीजिए।
कि महिलाओं को
भगवान राम को लाने
पीसीआर कपिल जी
यहाँ पर भी उड़ाया
की बात करनी है,
अगर आप बोले तो म्यूट कर दीजिए।
और यहाँ पर रेप हुआ तो ये हम लोगों ने गिरफ्तारी कर ली।
बेशर्मी की हद होती है, बेशर्मी की पराकाष्ठा है।
अरे सुनिए मैडम, नहीं राकेश भाई ऐसे नहीं बोलूंगी, राकेश भाई इन्हें चुप कराइए,
हम भगवान राम को लाए हैं, भगवान राम आपको लाए हैं,
सुजाता जी एक बार उनको कंप्लीट
इन्हें चुप कराइए, इन्हें चुप
भगवान राम आपको लाए हैं, भगवान
कर लेने दीजिए।
कराइए, मैं
एक
राम
बोलूंगी।
पत्रकार ने अपनी जो पत्रकारिता का विषय था, जो इश्यूज उसको समझ में आए उसने रखा।
आपकी पार्टी को भी लाए हैं, भगवान राम ही मोदी जी को लाए हैं।
इसमें आप लोग अपनी बहस करिएगा, एक एक करके बोलिएगा तो सबको सुनाई पड़ेगा, दर्शकों को भी सुनाई पड़ेगा।
नहीं, ये क्या बोल रही है, इन्हें शर्म नहीं आ रही? कितना घमंड है इन्हें।
निगत जी 40 सेकंड में कंप्लीट करिए।
भगवान श्री राम को कोई नहीं ला सकता, भगवान श्री राम मोदी जी को भी लाए हैं,
धन्यवाद। इन्हें चुप करा दीजिए राकेश भाई, मैं ऐसे बीच में किसी
सुजाता जी आ रहा हूं,
नड्डा जी को भी लाए हैं
के बीच में मैं बोलने नहीं
सुजाता जी आ
और इनको भी लाए
दूंगी। फिर ये
रहा हूं, एक बार
हैं।
मैडम बोलेंगी
निगत को कंप्लीट कर लेने दीजिए।
आप नहीं बताएंगे मुझे चुप
मैं बोलने नहीं दूंगी,
<clears throat>
रहने के लिए।
इन्हें
सुजाता जी
खबरदार चुप रहिए,
बता दीजिए मैं बोलने पर आ गई तो सब जानते हैं मैं छोड़ती नहीं हूं।
आ रहा हूं, एक मिनट रुक जाइए, सिर्फ एक मिनट, निगत कंप्लीट करिए।
इन्हें बोल दीजिए चुप हो जाए, मैं बोलूंगी तब।
बताएंगे चुप रहिए।
Thank you, इन्हें चुप कराइए, इन्हें चुप कराइए पहले।
Nighat Abbas, आप कंप्लीट करिए निगत,
thank you Rakesh भाई। अब वही thank you Rakesh भाई, क्योंकि इन्होंने बोला और राम, भगवान श्री राम के बारे में बोल दिया तो इन्हें बड़ा दुख हो गया। खैर छोड़िए, महिलाओं के बारे में बात कर लेते हैं। भीलवाड़ा, करौली, दौसा, कौन सा रेप आपको याद दिलाऊं जहां छोटी छोटी बच्चियों का रेप हो जाता है, एसिड फेंक दिया जाता है और ashok gehlot उन्हें बचाने की जरूरत पे लग जाते हैं और पीछे पड़ जाते हैं कि किसी प्रकार इस व्यक्ति
ठीक है
बृजभूषण शरण सिंह, मणिपुर की बहनें,
को बचा ले। और इन्हीं के विधायक कांग्रेस के विधानसभा में खड़े होकर ये कह देते हैं कि ये तो मर्दों का प्रदेश है, यहाँ तो रेप होगा, पर ये लोग कुछ नहीं कहते, टेबल बजाते।
कुलदीप सिंह सेंगर, चिन्मयानंद, पुलकित आर्या, विनोद आर्या, महेश नेगी, संजय कुमार संगठन महामंत्री उत्तराखंड भाजपा।
तो मत बोलिएगा मुझसे। पिछले एक साल में 13,000 से ज्यादा मोलेस्टेशन केसेस है मैडम। मुंह पर सिलाई बांध लिया आपने और आपकी वो ब्रांड एम्बेसडर खड़ी है ना लड़की हूं लड़ सकती हूँ कि प्रियंका गांधी वाड्रा, उन्होंने 144 केसेस पिछले महीने पॉक्सो एक्ट के आए हैं। अरे चुप रहिए मैडम, जवाब है तो दीजिए, वरना चिल्लम चिल्ली वाली डिबेट राकेश भाई की डिबेट में नहीं होता है।
अरे आप चुप रहिए, आपके अंदर भरे पड़े हैं बलात्कारियों की पार्टी, बलात्कार करते हैं आपके नेता।
सवाल का जवाब दीजिए। यहाँ पर, वहां पर आप पुलिस वालों से रेप कराते हो और वो केस पर लीपा पोती होती है।
आप लोगों के ऊपर आरोप है, बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर आरोप।
एमएलए आपके रेप करते हैं, उनके बेटे पत्रकारों के रेप करते हैं। यहाँ मुझे भाषण दीजिएगा तो मत दीजिएगा।
अरे राम रहीम को सर पर जो बैठाए थे, आशा राम के नाम पर भी वोट मांगने
मैंने कहा था मैं एक्सपोज करने में बहुत तेज हूं, सबको पता है। मैं सच बताती हूँ, आंकड़ों के साथ बात करती हूँ, सच्चाई की
ठीक है, आ रहा हूं एक बार
चले जाएंगे,
बात करती हूँ।
फजील अहमद जी के पास जाना,
ये
यहाँ झूठ मत
एक मिनट आ रहा हूं
है इनकी हकीकत।
बोलिएगा, यहाँ झूठ मत बोलिएगा।
सुजाता जी, आ रहा हूं आपके समय पे आऊंगा, निगत जी आ रहा हूं, मैंने आपका पॉइंट ले लिया राम मंदिर पे भी और विमेन इशू पे।
अब इन्हें बुलवाइए राकेश भाई, ना मैंने इन्हें बोलने दिया तो।
फजील अहमद जी के पास, फजील जी जो जितेश कह रहे हैं वो दो चीज कह रहे हैं, एक सेक्टर्स में जो कास्ट है वो डिसाइड करता है राजस्थान का इलेक्शन, पोलराइजेशन वाली बात नहीं, लेकिन साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि जब वो जयपुर गए तो साहब कहा राम मंदिर भी एक इशू है, तो क्या राम मंदिर वाला इशू राजस्थान में भी चल रहा है? जयपुर में अब से कुछ देर बाद प्रधानमंत्री का एक बड़ा लंबा चौड़ा रोड शो भी है और जितेश कह रहे हैं साहब जहां गए कहा राम मंदिर चल रहा है, तो क्या इस चुनाव में राम मंदिर भी चल रहा है? फजील साहब
रजत भाई, आप बेहतरीन एंकर हैं और आप निष्पक्ष हैं। मैं कई बार आपको बोल चुका, हालांकि मैं मुंह पर किसी की तारीफ नहीं करता, लेकिन आज ये जान लीजिए कि भारत की जनता ने पत्रकारों पर से अपना विश्वास खो दिया है।
शुक्रिया।
यही कारण है ना कि पत्रकारों से गोदी मीडिया लोग कह रहे हैं ना, तो पत्रकार भी अपनी सत्यनिष्ठा खो चुका है। इसलिए कोई पत्रकार क्या बोलता है ये कोई बहुत मायने नहीं रखता है। दूसरी बात, मैं एक बात कहता हूँ, एक प्रचलित कांड हुआ निर्भया का कांग्रेस के ज़माने में। निर्भया के बलात्कारी और कातिलों को फांसी की सजा हुई, इसी देश के अंदर फांसी की सजा हुई। और भारतीय जनता पार्टी में भी कितनी महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ। मणिपुर दुनिया, यूरोपीय यूनियन में भी भारत का निंदा प्रस्ताव पास कर दिया और इतनी बड़ी घटना हो गई। आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने महिला के प्रति क्या क्या रवैया रखे अपना। निर्भया कांड हुआ कांग्रेस के जमाने में, लेकिन फांसी की सजा हुई उसके बलात्कारी और हत्यारों को। और मणिपुर में आप जो देख रहे क्या घटना है, उसके बाद न जाने कितनी घटनाएं हो चुकी।
हाँ,
तो महिला के प्रति ये लोग जो बात करते हैं ना, ये गलत बात है, इनकी कोई सुनता नहीं। और रहा सवाल इस देश की कोई मंदिर मस्जिद, ये अपनी निजी भावना है सबकी, जिसको जिस भावना से काम करना है वो कर सकता है।
और किसी पत्रकार, आज पत्रकार की भाव, इसीलिए पत्रकारों पर विश्वास लोग खो दिए हैं, कोई सुन नहीं रहा है, टीवी लोग बंद करके रखे, कोई देख नहीं रहा है, हम तो आपकी वजह से चले आते हैं। ये जो बातें कह रहे, सवाल ये है कि निखत अब्बास ने ये नहीं बताया अभी तक कि भाई बिजली फ्री बिजली देने में क्या दिक्कत है।
आ रहा हूं फजील साहब, आ रहा हूं, थोड़ा आगे बढ़ने की।
आखिर सबसे पहले दिल्ली सरकार ने,
कहां आप 5:10 का टॉपिक है, 5:36 पे मिलाएंगे तो मामला गड़बड़ा जाएगा, रुक जाइए, एक बार कपिल जी के पास जाना है।
सुनिए
कपिल जी दो चीजें हैं, क्योंकि एक मिनट फजील साहब, एक मिनट आ रहा हूं, एक मिनट फजील साहब आ रहा हूं, एक मिनट आ रहा हूं कपिल जी के पास।
सुनिए सुनिए, एक सेकंड बस और, दिल्ली से
कपिल जी दो चीजें जो हमने देखा मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में, मैनिफेस्टो के अलावा अगर कोई चीज चल रही है तो वो ओबीसी का दांव है, दोनों ही पार्टी उसको पुश कर रही है क्योंकि 50% का वोट बैंक है। अब अगर मैं जितेश के हिसाब से चलूं तो जितेश का कहना है कि वो यूपी वाली बात यहां पर नहीं है, यहां पर कास्ट फैक्टर्स है। मैंने जितनी भी राजस्थान के लोगों से बात करी, आप उन्होंने कहा सब एक साथ नहीं है कि आप कौन हिसाब 80-20 वाला मामला, ऐसा कोई मामला नहीं। कहा जाट अलग है, गुजर अलग है, मीना अलग है, ये अलग अलग बटा हुआ है और यही सिस्टम तय करता है कि सत्ता तक कौन ले जाएगा। उसमें राजपूत फैक्टर भी है, एक ब्राह्मण फैक्टर भी है, मारवाड़ी फैक्टर भी है। जो वोट बैंक है वो बटा हुआ है यहां पर, वो हिसाब किताब लगाता है कि नहीं साहब सत्ता में कौन आएगा। कपिल श्रीवास्तव जी।
देखिए, बहुत स्पष्ट सी बात है कि सत्ता में जिसे आना होगा वो तो इलेक्शन के बाद ही पता चलेगा, लेकिन अगर प्रधानमंत्री जी के अलावा कोई फेस इनके पास राजस्थान के अंदर नहीं है, जैसा कि हमारे पत्रकार महोदय कह रहे थे, तो इस बात को प्रमाण कर रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से वहां चुनाव हार रही है, क्योंकि वहां प्रधानमंत्री जी मुख्यमंत्री बनने तो जाएंगे नहीं।
हाँ
और देखिए, कर्नाटका के अंदर भी यही हुआ था कि प्रधानमंत्री जी को वहां पर चेहरा आगे किया गया था। आज ऑब्जर्वर जो इनका आरएसएस का मुखपत्र है वो क्या कहता है कि प्रधानमंत्री जी की लहर समाप्त हो चुकी है, प्रधानमंत्री जी के चेहरे पे नहीं लड़ा जा सकता, मुद्दों के आधार पे हमें लड़ना चाहिए। और यहाँ पर प्रधानमंत्री जी जब सामने आते हैं तो वो अपना ही चेहरा रख देते हैं, वो अपने केंद्र की ही बातें करते हैं। राजस्थान में पूर्ववर्ती इनकी सरकार ने क्या किया था या क्या रोड मैप है ये प्रस्तुत नहीं कर पाते, तो उसी के लिए ये पीछे जाके छिपते हैं, कभी राम मंदिर के पीछे। अरे भाई, राम मंदिर आपका दिया हुआ तो है नहीं, ये तो सुप्रीम कोर्ट का दिया हुआ है। राम मंदिर ट्रस्ट में आप लोगों ने उन लोगों को जगह नहीं दी जो चक्रपाणी महाराज प्लेंटिफ नंबर 1 हैं, धर्मदास महाराज जो प्लेंटिफ नंबर 2 हैं, जो प्लेंटिफ नंबर 3 शंकराचार्य जी महाराज हैं, जिनके प्लेन पे ये वर्डिक्ट प्राप्त हुई है। और आपने उन्हें भी राम मंदिर ट्रस्ट में जगह नहीं दी, संत की जगह लंठ भर लिए, जिन्होंने 2 करोड़ की जमीन 20 करोड़ में खरीद ली 15 मिनट के अंदर। राम के भी अमानत में खयानत करने का काम किया। और ये क्या राम जी की बात करेंगे, भगवान राम को इतने अहंकार से कह रहे हैं कि हम लेकर के आए।
ठीक है <clears throat> ठीक है
अरे भाई, दुनिया लेके वो आए, और संजय निषाद को मां की गाली दिलवा करके भगवान श्री राम को आप उनको मंत्री बनाए हुए उत्तर।
ठीक है ठीक है, कपिल जी आ रहा हूं। एक बार सुजाता जी के पास। सुजाता जी, जो निखत जी ने कहा कि राम का विरोध था क्योंकि आपको उस पर ऑब्जेक्शन था, मुझे जाना था। मैं कोशिश ये करता हूं कि जितने भी लोग हैं सबको बराबरी से समय मिले, एक दूसरे के बीच में बहुत ज्यादा ना बोले जिसमें जो लोग देख रहे हैं और आप लोग भी एक दूसरे की बात समझ पाए। ये सबसे आसान काम होगा कि मैं आप चारों को स्क्रीन पर रख लूं और आप चारों चिल्लाएं, तो हो सकता है कि कुछ लोग इसको पसंद करें, लेकिन जो मुझे फीडबैक मिलता है तो लोग इसको ज्यादा पसंद करते हैं कि एक एक करके आप बोलें, जिसमें जनता और आप लोग भी एक दूसरे को समझ पाए। ये जो राम वाली एंट्री है इसको आप कैसे देखती हैं? जो जितेश ने बताया, मेरी जितेश से पहले कभी जान पहचान नहीं थी, आज पहली बार ही हमारे शो पर बैठे हैं और उन्होंने एक व्यापक जो घूमे हैं राजस्थान में, वो उन्होंने अपनी बात रखी। ये सिर्फ जयपुर की बात थी जो उन्होंने रखा, अगर अदर जगह जो चीजें थी वो भी उन्होंने रखा। सुजाता जी,
देखिए, ये क्या बोल रहे हैं मैं इस पे बिल्कुल ही नहीं जाऊंगी, क्योंकि सच्चाई ये है कि मुझे जिस बात से आपत्ति थी वो ये थी कि ये कह रही हैं जो राम को लाए, भगवान श्री राम को कौन लेके आ सकता है? भगवान श्री राम तो हम सबको लेकर आए हैं।
हाँ,
क्या मोदी जी ये कह सकते हैं कि वो लेके आए हैं भगवान श्री राम को? माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेशों पर भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है, मगर भगवान श्री राम जो है वही हम सबको लाने वाले हैं, इसलिए उनका मान सम्मान होना चाहिए और इस बात का विरोध हर एक को करना चाहिए। अगर कोई कहे कि जी मैं लेके आया, इतना बड़ा कोई इंसान नहीं हो सकता। दूसरी बात, जहां तक बात है जनता की, तो देखिए छत्तीसगढ़ में भी इन्होंने बड़ी कोशिश करी, मगर वहां पे भी ये काम ना आया, क्योंकि भूपेश बघेल जी से बड़ा हिंदू इनको कहाँ से मिल जाएगा छत्तीसगढ़ में, और इनका दिखा दीजिए वहां पर। अब कहने की और करने की बातें अलग
जो महादेव के नाम को बदनाम कर दिया
एक
होती हैं।
उन्हें हिंदू
मिनट निगत जी,
और
कहिएगा, महादेव के नाम को बदनाम कर दिया।
<clears throat> Nighat जी देखिए ये गड़बड़ नहीं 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 निगत नहीं, बिल्कुल नहीं नहीं नहीं, एक बार उनको कंप्लीट करें, एक बार उनको कंप्लीट करें, एक बार उनको कंप्लीट, नहीं ऐसे नहीं होगा, उनसे पूछिए।
नहीं राकेश भाई, मोहतरमा बोलने नहीं दे रही थी, अब मैं छोड़ूंगी नहीं, आपको पता है। नहीं नहीं नहीं, इनसे पूछिए ना, नहीं नहीं, इनसे पूछिए, महादेव का नाम बदनाम कर दिया और राम मंदिर पर मैं जवाब दे देती हूँ, राम मंदिर पर मैं जवाब दे देती हूँ।
आपके बीच में भी कपीश जी और फजील साहब बोल रहे थे, मैंने चुप कराया था। निगत गलत बात है, जब मैं आपके बीच में कोई बोला था मैंने चुप कराया था। एक बार सुजाता जी कंप्लीट करिए, निगत जी आप ही को जवाब देना है।
इन्हें बोलिएगा मेरे बीच में ना बोले, जवाब मैं दूंगी इन्हें।
हाँ दीजिए।
अब मैं आ जाती हूँ मध्य प्रदेश में जहां चुनाव, क्योंकि मैं सिर्फ जहां चुनाव हो रहे हैं उन्हीं की बात कर रही हूँ, करने के लिए पूरे देश की बात कर सकती हूँ।
हाँ
वहां पर भी आपने देखा कि कमलनाथ जी हो या दिग्विजय सिंह जी हो, उनके ऊपर ये आक्षेप नहीं कर पाए, क्योंकि वहां तो कितने मंदिर ऐसे हैं जो कमलनाथ जी ने बनवाए हैं, दिग्विजय सिंह जी को सभी कोई जानते हैं, और हिंदू होना कोई इनकी बपौती नहीं है, हर एक का धर्म है और हर एक अपने धर्म को कोई उसका खिलवाड़ बना देता है, उसे राजनीति के लिए इस्तेमाल करता है, मगर हम संविधान के हिसाब से चलते, वो हमारा निजी होता है, लेकिन हम धर्म के मामले में कभी किसी पर आक्षेप नहीं करते। अब आ जाते हैं राजस्थान में, ashok gehlot जी से बड़े हिंदू हो गए क्या?
मोदी जी। अगर मोदी जी हिंदू है तो ashok gehlot जी भी हिंदू है। इसलिए इस बात पे ना तो मैं मोदी जी के हिंदू होने पे सवाल उठाऊंगी और ना ही इनको ये अलाउ करूंगी कि ये मेरे नेता ashok gehlot जी के ऊपर सवाल उठाएं। तो जहां तक जनता की बात है, तो जनता जानती है कि जब पेट में भूख होना तो किसकी सरकार चुनी जाएगी, और जनता देख चुकी है कि कोविड के समय में उन्हें ना तो ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई राजस्थान में, ना कोई और दिक्कत महसूस हुई।
ठीक है,
और आज कल्याणकारी राज्य होने का कार्य अगर कोई कर रहा है तो ashok gehlot जी, क्योंकि वो प्रभु श्री राम के रास्ते पे चलते हुए जनता की सेवा कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है जितेश आपके पास आ रहा हूं एक बार, ठीक है सुजाता मैंने पॉइंट ले लिया, एक बार निगत के पास। निगत, वो कह रही साहब राम को क्यों ला रहे हैं, बार बार राम को आप ले आते हैं, कहा तो धर्म है, आचरण है, आस्था है, चुनाव में राम क्यों
सर आप मुझसे पूछ रहे हैं?
जिस आस्था की, जिस धर्म की, जिस आचरण की, जिस संस्कृति की आज ये बात कर रही है मैडम, ये आज जो मैडम बात कर रही है, मैं इनसे पूछना चाहती हूँ, भगवान श्री राम काल्पनिक है, ये मैंने तो नहीं कहा था, भारतीय जनता पार्टी ने नहीं कहा था, कांग्रेस के दिग्गज नेताओं ने कहा था।
नहीं? इसके बाद निगत अब्बास जी के पास
कौन गया था वहां वकील बनकर कोर्ट का दरवाजा खटखटाने? जी भगवान श्री राम तो है नहीं, आज अपने आप को हिंदू कहेंगी ये? और सनातन धर्म और अपने आप को हिंदुत्व कहने वाली जरा मुझे बताए ना इन्हीं।
ये नहीं बता सकते काम क्या करें।
अरे सुनिए मैडम, अब बीच में मत बोलना। प्रियांक खड़गे ने कहा नहीं कहा कि सनातन धर्म जो है वो तो डेंगू मलेरिया उसका समर्थन करा ना, तब आपके मुंह पे क्यों सिलाई लग गई थी? तब नहीं आपको हिंदू धर्म और बाकी हिंदुस्तानियों की और भारतीयों की संस्कृति याद आई और उनकी आस्था याद नहीं आई थी?
अरे उत्तर प्रदेश के राम नरेश अग्रवाल याद है?
इतने साल भगवान श्री राम वहां
रजत भाई
आ रहा हूं, फजील
टेंट पर विराजमान थे, क्या कोई
पूछे निकत अब्बास
साहब एक मिनट।
नेता गया था?
से कि राम नरेश अग्रवाल याद है?
कोई नेता नहीं करा। भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता ने वो जंग लड़ी है कि भगवान श्री राम को उनकी जन्मभूमि वापस मिल जाए।
राम नरेश अग्रवाल क्या कहे थे, जरा राम नरेश अग्रवाल को भी याद कर लीजिए।
ये लोग मजाक उड़ा रहे थे, हम नहीं। अरे चुप रहिए, सुनिए मेरी बात। देखिए राकेश भाई, मैं किसी के बीच में नहीं बोलती, फिर आप
मैं एक बात कहना चाहती हूँ।
नहीं नहीं, आपका वक्त है निगत जी, आप कंप्लीट करिए, मुझे जितेश जी के पास जाना है, आप प्लीज कंप्लीट करिए।
मुझे बोलते हो, मैं टोकती हूँ। इन्हें चुप कराइए, इन्हें चुप कराइए। अब राजस्थान की बात कर लेते हैं। ये जो राजस्थान की बात कर रही हैं, क्योंकि मैं आंकड़ों की, भगवान श्री राम की बात तो इन्होंने शुरू करी तो मैंने करनी थी इसलिए मैंने बता दिया।
निगत जी, ये मैं क्योंकि एक कॉमन सवाल था, मैं एक बार सवाल दोहरा देता हूं।
अब इनसे पूछे डकैती के मामले पिछले एक साल में, सुनिए राकेश भाई मैं आ रही हूँ, कोई बात नहीं राकेश भाई, मैंने जवाब ले लिया जी, बताइए,
निगत अब्बास जी, निगत जी, निगत जी, निगत जी, राजस्थान पे ही सवाल है, कॉमन सवाल था कि आप लोग प्राइम मिनिस्टर साहब के चेहरे को आगे कर रही हैं, जो लोकल चेहरे हैं उसको आगे नहीं कर रही हैं, क्यों?
पूछिए पूछिए।
ये कॉमन सवाल है जो पैनल पे लोग
भारतीय जनता पार्टी की ताकत देश के प्रधान सेवक आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी को बनाने वाली देश की जनता है, मैं और आप नहीं है राकेश भाई। हमें आगे करने का उनका चेहरा जरूरत ही नहीं है, देश की जनता ने आगे कर दिया है। अगर देश की जनता उनकी रैलियां, उनका संबोधन सुनना चाहती है तो वो देश की जनता, देश का मत है,
सीएम बनाएंगे आप?
हैं।
मेरा नहीं है।
प्रधानमंत्री जी सीएम बनेंगे?
हम तो कार्यकर्ता है भारतीय जनता पार्टी के।
ठीक है, मैं पॉइंट ले लिया। एक बार जितेश के पास चलेंगे बहुत तेजी से।
वाकई ये बात है कि देश के प्रधान सेवक आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी के आगे नतमस्तक होंगे, पर देश की जनता आज कर रही है, मैं नहीं कर रही हूँ।
जितेश, आपने बीजेपी, कांग्रेस, पॉलिटिकल एनालिस्ट सबको सुना, कई लोग आपकी बात से इत्तेफाक नहीं रखते।
इनके पास नहीं है मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री का चेहरा, तो वो इनका पिटारा खाली है, मेरा भरा हुआ है जी।
आ रहा हूं निगत जी, आ रहा हूं, एक बार जितेश के पास जाने दीजिए। जितेश, दो चीजें हैं, एक ये जो चेहरे का फैक्टर है वो कैसे काम करता है राजस्थान में, एक तरफ लोकल लीडरशिप, एक तरफ राष्ट्रीय, एक मिनट आ रहा हूं जितेश, वो कैसे काम करता है।
देखिए सर,
दूसरा, दोनों पार्टी का मैनिफेस्टो अगर आप कंपेयर करेंगे, जो जनता से बात हुई, क्या फीडबैक?
देखिए, पहली बात तो आप फेस की बात कर रहे हो, तो ये राजस्थान जो इलाका है भौगोलिक दृष्टि से, यहाँ पर सर 4 बॉर्डर पड़ते हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, गंगानगर और बीकानेर। तो ये बॉर्डर स्टेट है। तो सर कांग्रेस के जो पूर्व प्रधानमंत्री थे उनकी मैं एक बुक पढ़ रहा था, उसमें भी लिखा हुआ था कि जब तक सीमाएं सुरक्षित रहती है जब ही राष्ट्र सुरक्षित रहता है। तो ये बात तो इसमें कोई संशय नहीं है कहने पे, एक राष्ट्रीय चैनल पे मैं कह रहा हूँ, दावे के साथ कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बनने के बाद सेना और राष्ट्र की जो सीमा है वो तो हमारी सुरक्षित हुई है और सुदृढ़ हुई है, और स्ट्रक्चर जो है हमारे।
अच्छा,
घटना हो रही है, आप क्या बात कर रहे हैं हुजूर?
शर्म नहीं आती? पहले नहीं थी, शर्म नहीं आती?
अग्निवीर आप भर्ती कर रहे हैं, आप कह रहे हैं सेना मजबूत हुई है, सेना खुद क्या कहती है?
निष्पक्ष पत्रकार बन के बैठे हो, बेशर्मी की पराकाष्ठा है,
क्या महाराज, अरे कम से कम पत्रकार की कुछ गरिमा होती है।
जितेश, आप
सर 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 मेरी बात सुनो सुनो सुनो।
बेशर्मी की पराकाष्ठा है।
अपना मत रख सकते हैं, आप
बताओ ना,
पत्रकार खुद ही अपनी
कंप्लीट करिए।
पत्रकार के नाम पे धब्बा
आप हमें
गरिमा खत्म कर रहा है तो हम
है, धब्बा।
तीन
क्या करें?
क्या आप
आपके ऊपर सवार है,
पत्रकार
महिला की भी
राष्ट्रवादी नहीं है क्या?
पत्रकार के नाम पे धब्बा
पराकाष्ठा होती है सुजाता
खुद
हो।
जी, महिलाओं के लिए
अपनी गरिमा खत्म कर रहा है।
मैं कोई बीजेपी का
आवाज कब उठाइएगा?
गांव पे गांव
इस
प्रवक्ता नहीं हूँ सर,
बना रहा है,
प्रकार जिस प्रकार
मेरी बात सुनो।
तीन आपको
आपके माता पिता
पत्रकारिता पर
पत्रकार, अरे
सुरक्षित
और आप
बीजेपी ही, आप
नहीं थे इस देश में?
सुरक्षित है पूरी, और पूरे
बीजेपी लिख क्या हुआ ज्यादा
अच्छा,
शर्म नहीं आती।
अच्छा है।
बड़ी घटनाएं घटित हो रही हैं और आप कह रही अरे
मतलब सेना सेना की बात करके आपको जलन हो गई,
बेशर्मी की
अरे
सेना की बात करके दिक्कत
इंतहा है।
सेना से क्या लेना देना है भाई, ये
हो रही है क्या आपको?
तब
राज्य सरकार का
आपने अपने कलम को
भाजपा का
चुनाव है।
कौन बेच दिया है?
जन्म भी नहीं हुआ था तब भी ये सेना थी और देश सुरक्षित था।
अरे सर ये सेना धारा 370 हटी नहीं हटी
आपने अपनी
शर्म नहीं आती?
सर? सर धारा
आप येलो
पत्रकार बन के बैठे हो,
370 हटी नहीं हटी, आप बताइए।
अरे इनको बीजेपी का लिख
भारतीय जनता
आप
दीजिए प्रवक्ता,
पार्टी ज्वाइन करके बैठो,
भुखमरी के कगार
बीजेपी,
समझे?
पे नहीं है, 5 किलो के अनाज पर इतना मत कहो।
इनको बीजेपी प्रवक्ता लिख दीजिए रजत
शर्म नहीं आती?
सर शर्म क्या
भाई।
पत्रकार बन के बैठे हो,
आती है, धारा 370 हटी नहीं हटी ये बताइए।
आपने
भाजपा के प्रवक्ता
ठीक है, आपस ठीक है, वो मेरे
इसीलिए लोग टीवी देखना बंद कर दिए, और कोई
बेशर्मी करने
मेहमान हैं, आप लोग ठीक है, उनका अपना एक फीडबैक है, हर जर्नलिस्ट का एक फीडबैक होता है।
बात नहीं है। ऐसा ही पत्रकार रहेंगे तो भारत की मीडिया 100, 190 के ऊपर चली जाएगी।
इस नहीं, बिल्कुल नहीं।
आ रहा हूं फजील साहब, आ रहा हूं
आप हमें
ये
मुझे
बताइए
फजील साहब, आ रहा हूं।
मोदी जी की बड़ाई करने के लिए बैठे भाई, ये दोनों तरफ की आलोचना कर रहे,
बोलने नहीं दिया सर, मुझे मेरा विषय तो रखने देते सर।
जितेश ठीक है, आ रहा हूं।
काला पानी में
दोनों तरफ की आलोचना
जितेश, एक सवाल और
नेपाल आपको
कर रहे।
था मेरा, जो बीजेपी और कांग्रेस का manifesto है वो ग्राउंड पर जनता उसे कैसे देख रही है, कौन सा manifesto अच्छा लग रहा है?
आंख दिखा रहा है, बांग्लादेश की आर्मी आपके सामने फौज खड़ी हो जा रही है।
सर देखिए ऐसा है, दो दावे करते हैं लेकिन नेता ये इम्प्लीमेंटेशन जनता को चाहिए इम्प्लीमेंटेशन। जैसे चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, पिछली बीजेपी सरकार में भी क्या हुआ और अभी की कांग्रेस सरकार में भी क्या हुआ, कुछ नहीं। जनता, सिर्फ जनता वोट के टाइम जनता के पास नेता आते हैं। जब मैं कल लोगों से बात कर रहा था, लोगों का यही कहना था कि वोट के टाइम पे ये दावे और वादे किए जाते हैं, हकीकत में इम्प्लीमेंटेशन के नाम पे नथिंग है, सिर्फ लॉलीपॉप दी जाती है और उसके अलावा कुछ भी नहीं है। जनता, सिर्फ जनता परेशान होती है, पूरे 5 साल इनको चुन के भेज देती है और वो चाहते हैं कि ऐसा नेता मिले, जैसा नेता आए जो इम्प्लीमेंटेशन कराए, ऐसे नहीं खाली दावे और वादे कर दिए और कुछ नहीं इम्प्लीमेंटेशन के नाम पे।
सिलेंडर कितने का मिल रहा है राजस्थान में? हाँ, तो इम्प्लीमेंटेशन में बताओ कि सिलेंडर कितने का मिल रहा है राजस्थान में।
तो भाई प्रधानमंत्री जी तो वैसे ही व्यक्तित्व है।
झूठ मत परोसो, झूठ मत फैलाओ पत्रकार बनकर।
ठीक है, आ रहा हूं। सुजाता जी, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है,
जी जी,
जिस तरीके से प्रधानमंत्री और बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व लगातार, आप देखिए रोड शोज है, कांग्रेस भी कर रही है, चाहे वो प्रियंका जी हो, राहुल गांधी हो या खड़गे साहब हो, लगातार है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर का रोड शो बॉर्डरिंग स्टेट, जो बात जितेश ने कही, हो सकता है आप सहमत ना हो, क्या ये एक इन्फ्लुएंस करते हैं स्टेट को? क्या स्टेट इलेक्शन में जब सेंट्रल लीडरशिप जाती है तो क्या वो एक पावर के रूप में काम करती है?
जिस प्रधानमंत्री के राज में एक सीमा हैदर 4 बच्चों के साथ पाकिस्तान से होते हुए उत्तर प्रदेश डबल इंजन की सरकार में पहुंच जाती है, वो तो ये बताए कि यहां से तो अगर कोई बाहर जाए तो वापस ना आए, ऐसी होनी थी सरकार, जैसा कि राजस्थान में। लेकिन सच्चाई है कि इस देश की हिफाजत करने वाली सेना, उस पर सवाल करना बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और हम सुरक्षित रहे हैं,
ठीक है निगत जी, एक छोटा जवाब दे दीजिए जल्दी से, बहुत कम वक्त है। निगत जी,
सुरक्षित रहे हैं। और ये पत्रकार महोदय की भी, और इनको भी एक चीज जरूर सुनाना चाहती हूँ।
सुरक्षा के बारे में सुजाता जी ना ही बोलिए, देखिए मैं कह रही हूँ, आप देखिए राकेश भाई किस प्रकार
नहीं नहीं नहीं, ये तो आप सुन लीजिए।
अरे पत्रकार
ये करती
ये है बंसीधर
को छोड़ दीजिए,
है मोहतरमा, और ये
भगत,
पत्रकार।
नहीं कांग्रेस के सारे प्रवक्ता इसी प्रकार करते हैं, जब इनकी लीडरशिप ऐसी है तो ये भी यही करेंगे, सीखेगा वहीं से नहीं।
जो प्रदेश अध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी के उत्तराखंड में। ये कहते हैं कि ज्ञान चाहिए तो माँ सरस्वती को पटाओ, धन चाहिए तो लक्ष्मी को पटाओ।
अरे चुप रहिए ना मैडम, मैडम कितना बोलिएगा, कितना बोलिएगा? महिलाओं की सुरक्षा पर सवाल उठाते हैं तो आपने मुंह में दही जम जाती है, इधर उधर की बातें करनी है तो बड़ा बड़बड़ाने लगते हैं आप लोग।
ठीक से देखो इनको, ठीक से देखो और सुन लो इनको कि ये कहते हैं क्या।
मुझे बताइएगा ना, डकैती के मामले 33% बढ़े पिछले एक साल में, आंकड़ों के साथ बात कर रही हूँ, 21% चोरी के मामले, पॉक्सो के 24%, हर रोज ऑन एन एवरेज 18 बच्चियों का रेप हो रहा है राजस्थान में।
नहीं नहीं, आप बताइए, बकैती करने के बजाय ये बताओ, ये कह रहे हैं कि ज्ञान की देवी सरस्वती को पटाओ, शक्ति के लिए देवी दुर्गा को पटाओ और धन के लिए देवी लक्ष्मी को पटाओ।
पर ये मैडम यहाँ पर डीके हाँकेंगी, जवाब नहीं देंगे।
ठीक से देखो, ठीक से देखो, ये है आपके भारतीय जनता पार्टी के नेता बंसीधर भगत।
और कैसे दे दे जब प्रियंका गांधी वाड्रा नहीं दिया तो ये कहां से दे देंगी? मैं समझती हूँ कांग्रेस के प्रवक्ताओं की पीड़ा, मैं समझती हूँ, और
ये राजस्थान
ये
आपकी पीड़ा को मैं
का रण है, 25 को
भरोसा को
एम्पैथाइज कर कर बता रही हूँ।
वोटिंग है, 3 को नतीजे
पटाने की बात कर रहे हैं,
मैडम एक बार
सबसे और तेज आप
सरस्वती
राजस्थान जाइए,
देखिएगा
माँ को पटाने
एक बार
India News पर।
की बात कर रहे हैं। ये आपके
राजस्थान जाइए और वहां की महिलाओं
आज वक्त इतने की इजाजत
भाजपा के प्रदेश
से पूछिए
देता आप सभी
अध्यक्ष हैं
ना, कांग्रेस
मेहमानों का बहुत
उत्तराखंड के।
के प्रवक्ताओं को।
शुक्रिया, आपने कीमती वक्त निकाला और देश का सवाल का हिस्सा बने। राजस्थान का रण बहुत दिलचस्प है। दरअसल यहां पर कास्ट सिस्टम काम करता है। एक तरफ ashok gehlot सरकार 5 साल का कार्यकाल है, तो दूसरी तरफ बीजेपी नरेंद्र मोदी और सेंटर की जो फ्लैगशिप प्रोग्राम्स है उस पर डिपेंड करती है। राजस्थान में कई रंग है और रंगों के ही बीच से सत्ता का रास्ता निकलता है। देश का सवाल में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए India News.